Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं आपका जो J N K J K S S B का जो हमारा recruitment आया हुआ है क्लास फोर का, उसका जे का पार्ट कवर करवा रही हूँ अलॉन्ग विद SAMBHAV सर। मैं आपको INDIAN GEOGRAPHY करवा रही हूँ और side by side capital states का भी पोर्शन करवा रही हूँ, जबकि SAMBHAV सर आपको J and K की ज्योग्राफी कंप्लीट करवा रहे हैं। ये जो हमारा जे का सेक्शन है ये 40 मार्क्स का है, जो कि सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है चार सेक्शंस में से जो, जो हमें स्पेसिफाइड है नोटिफिकेशन में। तो आई, आई हाईली एडवाइस यू कि आप इस सेक्शन को अच्छे से करके जाइएगा, क्योंकि आपको इसमें सिर्फ अपनी लर्निंग टेक्निक्स बनानी है और आपको आराम से 40 मार्क्स मिल सकते हैं। अ, बाकी हम अपनी तरफ से तो पूरी कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करवाएं, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मटेरियल दें, ताकि जब आप एग्ज़ाम में जाएं तो आपको कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं हो जो अनफेमिलियर लगे। सो, अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जाकर कर लीजिए, और अगर आपने हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को फॉलो नहीं किया है तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तीनों के लिंक्स अवेलेबल हैं, आप जाके उन्हें फॉलो कर लीजिए, ताकि जो चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हैं, जो भी हम आपको, अ, प्रोवाइड कराना चाहते हैं अपडेट्स चैनल से रिलेटेड, वो आपको इमीडिएटली पता चल जाए और आप अकॉर्डिंगली अपना शेड्यूल फॉलो कर सके चैनल पर। आज हम लोग पढ़ेंगे फिजिकल ज्योग्राफी इंडिया की, ठीक है। कल, अ, जो लास्ट लेक्चर था ये हमारा सेकंड लेक्चर है। पहले लेक्चर में मैंने आपको सारे बेसिक्स करवाए हैं ज्योग्राफी के, ताकि कोई भी वर्ड आपको आए, अ, बीच में ज्योग्राफी से रिलेटेड तो आपको, अ, प्रॉब्लम नहीं हो उसे समझने में। तो आज हम लोग इंडिया का देखने वाले हैं, क्योंकि हमारे सिलेबस में INDIAN GEOGRAPHY दिया हुआ है, तो अब से मैं आपको INDIAN GEOGRAPHY पे ही फोकस करवाऊंगी। ओके, सो, अ, देख लेते हैं। देखिए, पहले स-, अ, कुछ फैक्ट से शुरू करते हैं। इंडिया जो है हमारी सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है, ठीक है। ये हमारी सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है और, अ, इसमें इसका जो टोटल एरिया है वो 2.4% है वर्ल्ड के टोटल एरिया से। अब इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो है वो अलग है इंडियन कॉन्टिनेंट से, इस, आई मीन इंडियन कंट्री से। इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, अ, बहुत सारी कंट्रीज आती है जिसका पार्ट एक इंडिया है। सो इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और भूटान, ये पांच कंट्रीज जो हैं वो आती हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। उसके बाद इसका जो है बहुत ही यूनिक, अ, फिजियोग्राफी है, क्योंकि इस कंट्री में आपको डेजर्ट्स भी मिलेंगे, आपको माउंटेन्स भी मिलेंगे, आपको प्लेन्स भी मिलेंगे, आपको प्लाटूज भी मिलेंगे और आपको आइलैंड्स भी मिलेंगे। ओके, सो एक कंट्री में इतना सब कुछ जनरली पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए बोलते हैं कि इंडिया की जो फिजियोग्राफी है बहुत ही यूनिक है। तो आगे देख लेते हैं। देखिए, जो हमारी इंडिया, अ, का जो मेनलैंड है, वो अ, अगर आप जाएँ लेंथ वाइज तो eight point eight degree four minute से लेके thirty seven degree six minutes तक ये एक्सटेंड करता है और इसकी टोटल लेंथ कितनी है, three two one four kilometres. Okay, और अगर आप वेस्ट टू ईस्ट जाएंगे तो sixty eight degree seven minutes से लेकर ninety seven degree twenty five minutes तक एक्सटेंड होता है। ठीक है, ये दोनों हमारा नॉर्थ का है और ये दोनों हमारा ईस्ट का है, क्योंकि हमारा इंडिया जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। ओके, सो, और इसकी कोस्ट लाइन जो है, इसकी कोस्ट लाइन भी देख लीजिए, इसकी कोस्ट लाइन जो है वो seven, seventy five hundred sixteen point six kilometres है। और इसका टोटल कोस्ट लाइन क्या होगी, ये जितना भी पार्ट ये है ना इंडिया का जो कि सी सी के साथ कवर हो रहा है, ये सारा क्या हो गया कोस्ट लाइन। और total land frontier, frontier means कि जो कनेक्ट हो रहा हो बाकी चीज़ों से, तो लैंड फ्रंटियर में क्या हो गया, ये वाला पार्ट भी हो गया जो हमारे इंडिया का ऊपर का पार्ट है, ये सारा मिलाकर कितना है, fif-, fifteen thousand two hundred kilometres. Okay, so I hope आपको समझ आ गया होगा। ठीक है, अभी हम ये जो हमने, uh, जो हमने अपने एक्सटेंट्स पढ़े हैं इंडिया के, इससे रिलेटेड हम लोग time जोन्स भी देखेंगे कि time जोन कैसे डिफरेंट हो जाता है फिर उससे। देखिए मैंने आपको बताया था, अ, अब अगर हम लास्ट स्लाइड को वापस देखते हैं तो आपको ये लाइन दिख रही होगी, ये देखिए यहाँ पे एक लाइन है, ये, ये आप ऊपर, ये मेरी रेड लाइन पे मत जाइएगा, उसके ऊपर आपको एक ब्लैक लाइन दिखेगी पतली सी, वो क्या है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जो कि इंडिया को टू इक्वल हाफ्स में बांटता है। ठीक है, ये बीच में से लाइन निकल रही है और ये नॉर्थ इंडिया और ये साउथ इंडिया ऐसे करके बन जाता है। ठीक है, तो इंडिया को टू इक्वल हाफ्स में बांटता है, तो this is tropic of cancer. और ये कहाँ से निकलता है, twenty three degree thirty minutes north से निकलता है और इससे एट स्टेट्स टोटल पास करती है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को जो है वो एट स्टेट से पास होता है, Gujarat, Rajasthan, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Jharkhand, West Bengal, Tripura and Mizoram. Okay, so ये आप मैप पे देखेंगे कि ये सारी स्टेट्स कहाँ से, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहाँ से किस स्टेट को पास कर रहा है। एंड मेक श्योर ये सारी चीज़ें जो भी मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि uh, मैंने कमेंट्स में लास्ट लेक्चर में देखा था बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पूछा हुआ है कि मैम हमें इसमें से कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो हाईलाइट करवा दीजिए, या फिर कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो आप हमें बता दीजिए। तो मैं आपको यही बोलूँगी कि ये पूरा का पूरा लेक्चर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं ऑलरेडी बहुत ही कट शॉर्ट कर चुकी हूँ आपके लेक्चर को, जो मुझे लगता है कि इम्पॉर्टेंट है, जो आएगा एग्जाम में, मैंने सिर्फ वही फैक्ट्स डाले हुए हैं इसमें, तो आपको ये एक एक फैक्ट आपको याद होना चाहिए। चलिए time देख लेते हैं। time में इंडिया में क्योंकि थर्टी डिग्रीज़ का डिफरेंस है, आपने देखा था पीछे वेस्ट और ईस्ट में थर्टी डिग्रीज़ का डिफरेंस है, तो इसीलिए अगर हम लोग देखें तो फिफ्टीन डिग्रीज़ का मतलब होता है हमारा, अगर आपका जो East to west to east जा रहा हो, अगर 15 डिग्रीज का डिफरेंस है किसी दो पॉइंट्स में तो वो एक घंटे के बराबर होता है। तो हमारे इंडिया में तो 30 डिग्रीज का है, तो वहाँ पे तो दो घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। इसीलिए आपको पता होगा कि अरुणाचल में जो जो सन है वो जल्दी देखा जाता है as compare to Gujarat. Okay, reason being यही कि इनमें time का डिफरेंस है। ओके, सो बट क्योंकि हमारा इंडिया एक यूनाइटेड कंट्री है तो हम ऐसा तो रख नहीं सकते कि इंडिया के डिफरेंट जोन्स में डिफरेंट time जोन्स बना दें, इसलिए हमने डिसाइड किया कि एक स्टैंडर्ड time जो होएगा वो पूरी इंडिया फॉलो करेगी और उसको हमने बोल दिया स्टैंडर्ड मेरिडियन। ठीक है, स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है वो 82 डिग्री 30 मिनट्स ईस्ट से पास होता है और उसको हम बोलते हैं वो वहाँ पर जो time होता है वो होता है इंडियन स्टैंडर्ड time, और उसी इंडियन स्टैंडर्ड time को हमारा पूरा इंडिया यूज़ करता है फॉर देयर time पर्पस। ठीक है, अ, अब इसका जो डिफरेंस है ना, अब जीएमटी मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, जीएमटी क्या होता है, जो प्राइम मेरिडियन जहाँ से पास हो रहा है। ठीक है, जैसे हमारे इंडियन स्टैंडर्ड time कैसे निकला है, स्टैंडर्ड मेरिडियन जहाँ से पास हो रहा है, वैसे जहाँ से प्राइम मेरिडियन पास हो रहा है उसे हम मेनली अपना जो स्टैंडर्ड time है वो लेकर चलते हैं। तो हमारा जीएमटी से हमारे इंडिया का time जो है वो साढ़े पाँच घंटे आगे है। India is five and half hour ahead of GMT. Okay, उसके बाद स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है हमारा वो इंडिया में कहाँ से पास होता है, उत्तर प्रदेश से पास होता है, और उत्तर प्रदेश में भी कहाँ से, मिर्ज़ापुर से पास होता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं। देखिए, अब हमने क्योंकि अपनी स्टेट्स की बात की है तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि इंडिया के कितने नेबर्स हैं और आ, कौन सी स्टेट किस नेबर से, मतलब कौन सी स्टेट कि, किस कंट्री से कितने ज़्यादा स्टेट्स हमारी कनेक्टेड हैं। तो वही मैं बता रही हूँ आपको कि हमारे नॉर्थ वेस्ट में अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान है neighbours, China Bhutan Nepal north में है, म्यांमार फार ईस्ट में है, बांग्लादेश ईस्ट में है, और श्रीलंका जो है it's connected by a Palk Strait. मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया हुआ है कि स्ट्रेट क्या होता है, जिसको नहीं पता होगा गल्फ और स्ट्रेट दोनों आप वहाँ पर जाकर पढ़ सकते हैं। ठीक है, और अब देख लेते हैं कि किस कंट्री कौन सी स्टेट के साथ कनेक्टेड है। अफ़गानिस्तान जो है वो उसकी बॉर्डरिंग स्टेट हमारी इंडिया की पड़ती है जे एंड के, जो हमारा गिलगित बाल्तिस्तान वाला रीजन है वो, इसलिए मैंने लिखा है पीओके वाला रीजन। ओके, बांग्लादेश जो है वो आ, क्योंकि ईस्ट में है तो उस वहाँ पे आप मैप साथ में रखिया रखिएगा जब मैं ये पढ़ा रही हूँ आपको, ताकि आपको अच्छे से समझ आए, ठीक है। बांग्लादेश जो है वो वेस्ट बंगाल, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा और असम के साथ है। भूटान के साथ कौन कौन जुड़ता है? अरुणाचल प्रदेश, असम, सिक्किम और वेस्ट बंगाल। चाइना के साथ जे के, हिमाचल चाइना क्योंकि बहुत बड़ी कंट्री है तो देखिएगा इसमें जो हमारी स्टेट्स हैं वो भी वेस्ट टू ईस्ट सारी ही कवर हो जाती हैं, जे एंड के, हिमाचल, फिर उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। म्यांमार का अगर हम देखें तो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड। पाकिस्तान का देखें तो जे एंड के, पंजाब, गुजरात, राजस्थान, क्योंकि पाकिस्तान हमारे वेस्ट में पड़ता है तो जो हमारी वेस्ट वाली स्टेट्स हैं वो पाकिस्तान के साथ कनेक्टेड होंगी। नेपाल, तो नेपाल के साथ है सिक्किम, वेस्ट बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश एंड उत्तराखंड। तो अब कुछ इंटरनेशनल बाउंड्रीज भी देख लेते हैं। I know ये इंडिया से रिलेटेड नहीं है बट ये इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं इसके। ओके, सो हम हमारे जो वर्ल्ड है उसमें जैसे हम बोलते हैं ना एलओसी, तो या फिर चाइना के साथ हम बोलते हैं एलएसी, तो वैसे ही उन लाइंस का भी एक पर्टिकुलर नाम दिया हुआ है। तो देख लेते हैं कि किस लाइन का, किस इंटरनेशनल लाइन का क्या नाम है। ड्यूरंड लाइन जो है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो बाउंड्री है उसको बोला जाता है। रेडक्लिफ लाइन जो है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है। रेडक्लिफ हमारे एक ब्रिटिशर थे जिन्होंने ये नाम दिया था रेडक्लिफ लाइन। मैगिनॉट लाइन जो है वो फ्रांस और जर्मनी के बीच की बाउंड्री को बोला जाता है। ऑडर नीस लाइन जो है वो जर्मनी और पोलैंड की इंटरनेशनल लाइन को बोला जाता है। हिंडनबर्ग लाइन जो है वो पोलैंड और जर्मनी की लाइन जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के time पे बनी थी उसको बोला जाता है। थर्टी एट्थ पैरेलल जो है वो नॉर्थ और साउथ कोरिया के बीच में है। फोर्टी नाइन पैरेलल यूएसए और कनाडा के बीच में है। अब फिजियोग्राफिक डिविजन्स देख लेते हैं। देखिए इंडिया में सिक्स मेन फिजियोग्राफिक डिविजन्स है। मैंने आपको बोला इंडिया में बहुत ज़्यादा फिजिकल डाइवर्सिटी है, इसका यूनिक फिजियोग्राफी है। क्यों बोला? क्योंकि इसमें माउंटेन्स भी हैं, प्लेन्स भी हैं, प्लाटूज भी हैं, डेजर्ट्स भी हैं, कोस्टल प्लेन्स भी हैं और आइलैंड्स भी हैं, ठीक है। तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज हम लोग माउंटेन्स पढ़ेंगे, फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको ये सारी चीज़ें कवर करवा दूंगी। देखिए अब यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारा ये जो ये वाला पोर्शन है ये हमारा पूरा पड़ जाता है हिमालयाज, ठीक है, ये हमारा हिमालयाज है। और उसके बाद ये आपको दिख रहा है पामीर नॉट, ये जो पामीर नॉट है ना ये हमारे हिमालय का सबसे हाईएस्ट पॉइंट है, ठीक है, ये हमारे हिमालयाज का सबसे हाईएस्ट पॉइंट है। फिर उसके बाद यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे ये हमारे डेजर्ट्स आ जाते हैं, ठीक है, ये हमारा पूरा सेंट्रल प्लाटू है, ठीक है। फिर उसके बाद जो हमारा ये रीजन है, ये वाला रीजन जो रिवर्स से, जो मेनली रिवर्स से हमारा फर्टाइल है, इसको हम लोग प्लेन्स बोलते हैं। और ये वाला जो हमारा रीजन है दिस इज़ कोस्टल प्लेन्स, ठीक है। और उसके बाद ये हमारे जो हैं ये आइलैंड्स हैं, ठीक है। आई होप आपको पता चल गया हो इंडिया में डिवीजन किस तरह से हुई हुई है। तो आइए हम अपने माउंटेन्स देख लेते हैं। हमारे इंडिया में मेनली चार टाइप के माउंटेन्स हैं। तीन तो हमारी हिमालयस की ही टाइप्स हैं, ग्रेटर हिमालयस, लेसर हिमालयस और आउटर हिमालयस। ग्रेटर हिमा ग्रेटर हिमालयस को हम हिमाद्री भी बोलते हैं, लेसर हिमालयस को हिमाचल बोलते हैं और आउटर हिमालयस को शिवालिक्स बोलते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद एक और आता है ट्रांस हिमालयन जोन, जिसे मैं आपको आगे स्लाइड में एक्सप्लेन करूंगी। अब देखिए हिमालयस, इसका मीनिंग है अबोर्ड ऑफ स्नो, क्योंकि मेनली uh, ये इतने हाई हैं कि यहाँ पे स्नो रहती ही रहती है। ये यंगेस्ट फो, फोल्ड माउंटेन रेंजेस हैं। क्यों बोला गया ऐसा? क्योंकि uh, क्यों बोला गया ऐसा? क्योंकि ये सबसे रीसेंट अभी जो हमारे यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं उसमें से सबसे रीसेंट है। ये इंडस से लेके ब्रह्मपुत्रा तक स्ट्रेच होते हैं, मैं अभी आपको बताऊंगी थोड़ी देर में। इसका ईस्टर्न हिमालयस में आपके Patkai hills, Naga hills, Mizo hills, Garo Khasi Jaintia hills, ये सब आ जाते हैं। इन्हें पूर्वांचल भी बोला जाता है। पामीर नॉट जो है वो रूफ ऑफ द वर्ल्ड है, या फिर क्या मैंने आपको क्या बताया था, सबसे हाईएस्ट पॉइंट है हिमालयस का। और हिमालयस जो हैं वो पैरेलली या लॉन्गिट्यूडनली कितने में डिवाइड हो सकते हैं, तीन में डिवाइड होते हैं ये। अब देखिए ये आपका आ, है हिमालयास, ये आपकी आती है ब्रह्मपुत्रा यहाँ से, और यहाँ से इंडस। तो इंडस और ब्रह्मपुत्रा के बीच के रीजन में हिमालयास एक्सटेंड हुए हुए हैं। और एक और चीज़ याद रखिएगा कि हिमालयास की जो शेप है it's from west to east, west से ईस्ट में आते हैं ये, ठीक है। आई होप आपको समझ आ गया हो। चलिए आगे चलते हैं। और अगर हम लोग अपने पैरेलली डिवाइड करके देखें कि हिमालयस हमने बोला था कि पैरेलली डिवाइड हो रहे हैं, तो ये देखिए जो ऊपर वाला पार्ट है, जो ऊपर वाला पार्ट है दैट इज ग्रेटर हिमालयास, ठीक है। फिर उसके नीचे ये वाली जो लाइन बनी हुई है दिस इज लेसर हिमालयास, और उसके बाद ये आउटर हिमालयास, ठीक है। ये तीनों आपको पता चल गए होंगे कि कहाँ कहाँ पे लाए करते हैं। अब मैं आगे आपको बताऊंगी कि हर एक हिमालय, ये जो तीन टाइप्स हैं, इस हर एक की एक स्पेशलिटी है, ओके।
अगर हम बात करें अपने ग्रेटर हिमालयाज़ की तो इसकी हाइट जो है that is extended up to six thousand metres, ठीक है। ये इस हिमालयाज़ में क्योंकि ये बहुत हाइट पे है, मेनली इसमें पासेस होते हैं हमारे, ठीक है, जिसमें से मेन हमारे पासेस कौन से हैं, शिपिक, शिपकीला, बारालाचाला जो कि हिमाचल प्रदेश में है। ये आपको पता होना चाहिए कौन से पास कहाँ पर हैं। ये मेनली जो मेजर हैं वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। बुर्जिल और जोजिला पास जो है वो KASHMIR में है, नीति लिपुलेख और थंगला जो है वो उत्तराखंड में है, जलेपला और नथुला जो है वो सिक्किम में है, ठीक है। और यहाँ पर हमारी हाईएस्ट माउंटेन्स, माउंटेन पीक्स भी जो हैं वो अवेलेबल होती हैं, कहाँ पर, हिमाद्री में, ठीक है। तो जो माउंट एवरेस्ट है, जिस, जिसको सागरमाथा भी बोलते हैं, ये तो हाईएस्ट पीक है वर्ल्ड की। इसकी हाइट भी आपको याद रखनी है eight four eight eight, sorry sorry eight eight four eight metres, और ये है नेपाल में। और इसके अलावा ये जो माउंटेन्स हैं इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, जो इंडिया में है। इंडिया में सबसे हाईएस्ट कौन सी है, कंचनजंगा, ठीक है। और उसके बाद भी आप देख लीजिएगा ये सारी। चलिए चलते हैं हिमाचल पे। हिमाचल में मेनली हमारे जितने भी टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं, जो भी हिल स्टेशंस हैं, वो सब हिमाचल में पाए जाते हैं, जिसे हम लेसर हिमालयस भी बोलते हैं। इसकी एवरेज हाइट जो है वो थर्टी सेवन हंड्रेड से फोर्टी फाइव हंड्रेड मीटर्स है। माउंटेन्स और वैलीज जो है यहाँ पर प्रोमिनेंट हैं, ठीक है। उसके बाद इसकी जो मे, मेजर रेंजेस हैं वो है धौलाधार, पीर पंजाल, नागटिब्बा और मसूरी। आपको पता होगा कि अगर आप कभी छत पे खड़े होके देखते हैं ना, तो सामने जो आपको माउंटेन रेंजेस दिखती है ना, जो दूर से दिखती है, मतलब जो बहुत बार बादलों से ढकी होती हैं या फिर जो थोड़ी सी धुंधली दिखती हैं बट दिखती ज़रूर है, तो वो आपकी रेंजेस जो हैं वो पीर पंजाल रेंजेस हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो हिल रिसोर्ट्स, जो फेमस हिल रिसोर्ट्स हैं वो है शिमला, रानीखेत, अल्मोड़ा, नैनीताल और दार्जिलिंग। ये आपको पता होना चाहिए कि कौन से वाले, अगर मैं आपसे कभी क्वेश्चन में पूछूं कि Ranikhet is situated in which state, so आपको पता होना चाहिए कि ये किस स्टेट में है, ठीक है। और इससे नीचे फिर आ जाते हैं हमारे दून, जो कि आउटर हिमालयाज में होते हैं। आउटर हिमालयाज में देखिए, ये मैंने आपको बताया जैसे कि इनकी जैसे जैसे हिमालयाज का हम पैरेलली नीचे जाते जाएंगे, इसकी हाइट क्या होती जाएगी कम, तभी ग्रेटर हिमालयाज की सबसे ज़्यादा होती है। और जैसे जैसे हिमाचल और फिर शिवालिक्स आता है, वैसे वैसे उनकी हाइट्स कम होती जाती है, ठीक है। तो शिवालिक्स का देखिए, it is recent origin with an average elevation of 900 to 1200 metres, okay. और ये कैसे बने हैं, जो भी हिमालय से रिवर्स आती है ना, उनके साथ जितने भी सेडिमेंट्स आते हैं वो इकट्ठे हो हो के इनकी एक हाइट बन गई हुई है, ठीक है। तो यही इन्होंने लिखा है कि ये जो सेडिमेंट्स आते हैं हिमालयन रिवर से, इससे इसकी हाइट बन गई हुई है। और मेनली जो इसमें क्या होते हैं, इसमें दून्स बहुत प्रेवलेंट हैं, ठीक है। The longitudinal valleys lying between Himachal and Shivalik is known as duns. ये हिमाचल है, ये शिवालिक है, इसके बीच में क्या है हमारे दून्स, ठीक है। अब दून्स अगर आप देखें तो दून्स में कौन कौन से दून आपके मेजर हैं? देहरादून, कोटली दून और पटी पटी दून, ठीक है। और अगर मैं आपको बताऊं एक फन फैक्ट, तो हमारा जो JAMMU है वो भी दून की ही कैटेगरी में आता है, क्योंकि वो हिमाचल वाली जो रेंज है उसे क्रॉस कर जाता है और आउटर हिमालयज में आता नहीं है। तो ये जो बीच का रीजन है दैट इज दून है। So let's move forward to our next slide. देखिए अब मैंने आपको ये बताया था कि ये आ गया हमारा शिवालिक, ये आ गया हमारा हिमाचल और ये आ गया हमारा ग्रेटर हिमालयस। बट इसके ऊपर भी कुछ रेंजेस हैं, है ना, इसके ऊपर भी कुछ रेंजेस हैं। अब उसके बारे में कैसे पता चलेगा? वो जो रेंजेस है ना हमारे, उसको हम बोलते हैं ट्रांस रीजन, ठीक है। जो ग्रेटर हिमालय से भी ऊपर होती हैं उनको बोलते हैं हम लोग ट्रांस रीजन। I know मेरी राइटिंग बहुत ख़राब है बट I guess आप समझ गए होंगे, ठीक है। सो ट्रांस हिमालयन जोन कौन सा होता है? जो north of the greater Himalayas होता है, ठीक है। इसमें मेनली जो हमारी इंपॉर्टेंट रेंजेस है वो कौन कौन सी है? काराकोरम, लद्दाख, ज़ंस्कर, ये सब रेंजेस हमारी वहाँ की फेमस हैं। उसके बाद हाईएस्ट जो पीक है वो है के टू गॉडविन ऑस्टिन, जिसकी हाइट कितनी है? Eight six one one metres, okay. So इसके अलावा जो हमारा लॉन्गेस्ट ग्लेशियर है वो कौन सा है? सियाचिन ग्लेशियर, जो नुब्रा वैली में आपके अवेलेबल है। आ, आपको पता होगा कि लद्दाख में सियाचिन ग्लेशियर हमारी कितनी इम्पोर्टेंस रखता है इंटरनेशनली वाइज भी, बहुत बार न्यूज़ में आता रहता है सियाचिन ग्लेशियर। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट ग्लेशियर्स हैं इस जोन के वो हैं बियाफो, बालतारो, बतूरा और हिस्पर। और ये एरिया जो है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि बहुत हाइट पे है, तो ये हमेशा स्नोफील्ड रहता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हिमालयस जो हैं हमारे वो अब अगर मैं बताऊं तो इनकी क्लासिफिकेशन पैरेलली भी ऐसे होती है, ठीक है। तो अब कैसे ऐसे सीधी लाइंस तो बनाते नहीं हैं, तो इनकी क्लासिफिकेशन कैसे होती है वेस्ट टू ईस्ट। जो इंदस से सतलुज तक का पार्ट है उसे हम पंजाब हिमालयस बोलते हैं, ठीक है। देखिए मैं आपको बताती हूँ वापस, मैंने लाइंस इसलिए बनाई थी क्योंकि ऐसे ही डिस्क्रिप्शन अगर मैं दूं तो ज़्यादा अच्छे से आपको समझ आएगा। ये इंदस है और ये सतलुज है, इसके बीच का जो हिमालयस है इसे हम पंजाब हिमालयस बोलते हैं। फिर सतलुज से लेके काली तक जो है, ये देखिए काली आ रही है ना, काली तक जो है वो कुमायूं हिमालयस है। फिर काली से तीस्ता तक जो है वो नेपाल हिमालयस है और तीस्ता से आगे ब्रह्मपुत्रा तक जो है वो असम हिमालयस है। और ब्रह्मपुत्रा के आगे जो ये रीजन आ जाता है जो कि हमारे नॉर्थ ईस्ट का रीजन आता है उसे बोलते हैं हम लोग पूर्वांचल, और वहीं पे हमारे नागा, मणिपुर और मिज़ो के हिल्स हैं जो आ, हमारे बहुत ही फेमस हैं। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये आप पढ़िएगा, ये मैंने ऑलरेडी भी पढ़ाए हैं पीछे, और ये फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम व्यू से, तो आप इन्हें ज़रूर याद कीजिएगा। तो अब हम चलते हैं फटाफट से अपनी आज की स्टेट्स पे, क्योंकि हमारा लेक्चर ऑलरेडी लंबा हो गया है। देखिए आज की स्टेट मैंने जो फर्स्ट ली है दैट इज़ असम, ठीक है। असम, असम में थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इसमें मजूली जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मजूली क्या है, वर्ल्ड का सबसे बिगेस्ट रिवराइन आइलैंड है, ये आपको याद रखना है, ये आपको आ सकता है पेपर में, ठीक है। उसके बाद इंडिया जो है, इंडिया का गेटवे भी बोला जाता है, India gateway to north east India भी बोला जाता है असम को। क्यों? देखिए ये असम की पोजीशन है, तो असम से ही होकर आप बाकी नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में जा सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसे गेटवे भी बोला गया है नॉर्थ ईस्ट इंडिया का। दिगबोई जो है वो सिटी है असम की, which is well known for its oil reserves. ये फर्स्ट ऑयल रिजर्व था इंडिया का। आ, उसके बाद असम बैम्बूज के लिए फेमस है और टी के लिए फेमस है। यहाँ पे मेजर रिवर्स जो है वो है कामेंग, कामेंग, ब्रह्मपुत्रा और दिहांग। उसके बाद state animal one horn rhinoceros है, स्टेट फ्लावर ऑर्चिड है, रामसर साइट्स में डिपोर बील आ जाता है। नेशनल पार्क्स देखिए डिब्रू सैखोवा, काजीरंगा, मनस, नमेरी, राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क, और बायो रिजर्व्स में और बायो हॉटस्पॉट भी है ये डिब्रू सैखोवा और मनस, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स भी हैं। चलिए अगली स्टेट को देख लेते हैं। अगली स्टेट जो है हमारी वो है बिहार, ठीक है। आ, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी दो स्टेट्स करवाई हुई हैं, अगर आपने वो पढ़नी होगी तो वो भी पढ़ लेना। ये देखिए ये है हमारा बिहार मैप में, ये आप देखिएगा। डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे थर्टी एट हैं। यहाँ पे ही बुद्धिज़्म और जैनिज़्म का जन्म हुआ था। मगध जो मौर्यन डायनेस्टी की कैपिटल स्टेट थी वो भी यहीं पे थी। इंडिया की सबसे लीस्ट लिटरेसी स्टेट भी बिहार ही है। यहाँ पे मेजर रिवर्स जो है वो गंगा, कोसी, गंडक और सोन है। स्टेट बर्ड स्पैरो है, स्टेट एनिमल ऑक्स है, स्टेट फ्लावर मैरीगोल्ड है। वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स यहाँ पे है महाबोधि टेम्पल जो कि बुद्धगया में है, और नालंदा यूनिवर्सिटी भी यहीं पे थी। अब नेशनल पार्क्स में देखिए वाल्मीकि नेशनल पार्क भी है यहाँ पे, वाल्मीकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है और वाल्मीकि टाइगर रिजर्व भी है। तो ये नाम तो आपको याद ही रहना चाहिए। उसके अलावा जो बाकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं वो है भीमबत, कैमूर, पंत जिन्हें राजगीर भी बोलते हैं, और Vikramshila Gangetic dolphin wildlife sanctuary. Okay, so ये भी आपका ये कवर हो जाता है।
तो चलिए आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। मैं आज फिर आपके लिए सिक्स क्वेश्चंस लाई हूँ। इनमें से कुछ मैंने आपको ऑलरेडी करवाए हुए हैं इस वीडियो में, वो आप करिएगा, और कुछ जो हैं वो आपको ढूँढने के लिए दिए हैं ताकि आपको भी इंटरेस्ट बना रहे ज्योग्राफी में। तो आई होप आप ये क्वेश्चंस ढूंढ कर और पढ़ कर आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताएंगे, और अगर आपको कोई भी डाउट आया है आज के लेक्चर में वो भी आप ज़रूर बताएंगे। Thank you so much, God bless you and keep studying hard.